सामने आया फिल्म अंतिम से सलमान खान का फर्स लुक फिल्म में सलमान एक सरदार कॉप के रोल में नज़र आएंगे आयू शर्मा ने एक वीडियो शेयर किया जिसमें सलमान ग्रे पैंट और काले जूतों के साथ नेवी ब्लू शिर्ट पहने नज़र आ रही है इसकी अलावा उनका सरदार लुक भी देखने को मिला उन्होंने सर पगड़ी पहनी है साथ ही बियर्ड लुक में भी नजर आ रहे है आयू शर्मा ने इस पोस्ट के कैप्शन में लखा अंतिम शुरू हैश्टाइग भाईस अंतिम फर्स लुक हैश्टाइग अंतिम फाइनल ट्रोथ रनवीर सिंग के हिंदी सिनेमा में दस साल पूरे अपने स्ट्रॉगल के दिनों को याद कर इमोशनल हुए रनवीर बैंड बाजा बारात से बी टाउन में धमाकेदार एंट्री मानने वाली रनवीर का कहना है कि उन्होंने एक ब्रेक पाने के लिए फिल्म इंडस्ट्री में साड़े तीन साल कड़ी मेहनत की है जिसके बाद उन्हें आदित चुपडा के फिल्म बैंड बाजा बारात करने का मौका मिला था रनवीर सिंग ने हिंदुस्तान टाइम से बादचीत में कहा कि कुछ साल पहले आज की तुलना में मौके कम थे क्योंकि तब OTT प्लाटफरम्स नहीं होता था रनवीर ने कहा क्यों नहीं अपने पोर्टफोलियो को लेकर आफस के चपकर काटने पड़ते थे रनवीर सिंग ने इंडस्ट्री में दस साल पूरे होने के खुशी इंस्टग्राम पर एक फोटो पोस्ट करके जताई फोटो में मास्क पहने रनवीर एक थेयर्टर में बाहें फेलाए खड़े है वहीं अनुशका शर्मा ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिये बैन बाजा बारात के दस येर कंपलेशन को सेलबरेट किया रिपोर्टेडली नीतु कपूर 4 डिसेंबर को कुरोना पॉजटिव पाई गई थी उसके बाद आज उन्होंने फैंस को खुट का हेल्थ अपडेट देते हुए पोस्ट शेयर की है उन्होंने नोट में लिखा है कि वो सर्फ कॉरंटीन में है डॉक्टर द्वारा दी गई मेडिसिन्स ले रही है और पहले से बहतर महसूस कर रही है मा नीतु की इस पोस्ट पर धिमा कपूर ने कमेंट करते वे लिखा आप मजबूत है और फिट भी इससे आप और मजबूत और फिट बनेंगी इस साल गूगल टॉप फाइफ सर्च में नंबर वान पर है दिवांगत सशान सिंग राजपूत की दिल बेचारा दूसरे नंबर पर फिल्म सुरहरई पोट्रू रही ये तामिल भाशा की तन थी इस फिल्म को गूगल पर सबसे ज़ादा सर्च किया गया तीसरे नंबर पर अजे देवगन स्टारर ताना जी दी अंसंग वारियर चौथे नंबर पर विद्या बालन स्टारर शकुंतला देवी और पाचवे स्थान पर जानवी कपूर स्टारर गुंजन सकसेना दकारगिल गरल है अपने दूसरे बच्चे के नाम को लेकर करीना कपूर खान ने कही बड़ी बात शो वाट वुमेन वांट के नए एपिसोड में करीना ने निहा दूपया को बताया की तैमुर के नाम पर हुए बवाल के बाद उन्होंने और सैफ ने अब तक अपने दूसरे बच्चे का नाम तै नहीं किया है वो लास मिनिट पर डिसाइड करेंगे और सभी को सप्राइज देंगे सोनुसूद बने 2020 के टॉप ग्लोबल एशिन सेलिबरिटी सोनुसूद के अलावा प्रियंका चोपडा, दलजीत दोसांच, आईशमान खुराना और प्रभास जैसे नाम शामिल है खास बात यह है कि कई बॉलिवर्ट सेलिब्स को पीछे छोड़ सोनुसूद ने एक हिताब अपने नाम किया है आपको बता देखिए लेस इस्ट आई निउस्पेपर ने जारी की है कियारा अडवानी के फिल्म इंदू की जवानी सिनिमा घरों में रिलीज होने जा रही है लेकिन उसे पहले कियारा अपनी फिल्म देखने सिनिमा हॉल में पहुची एक वीडियो वाइरल हुआ है जिसमें वो फिल्म के साथ समोसे का भी लुट्फ लेती नजर आ रही है कंगना ननौत ने सोशल मेडिया पर नाम और धर्म छपा कर हिंदू लड़की को फसा कर शादी करने की एक खबर को शेर करते हुए ये सवाल पूछा है कंगना लव जिहाद कानून का विरोध करने वालों से भी प्रशन पूछ रही है कंगना रनौत ने ट्वीट कर पूछा है हर दन हम ऐसे कई मामलों के बारे में सुनते है मुझे समझ में नहीं आता कुछ लोगों को इस लव जिहाद कानून से समस्या क्या है अगर ये लव मैरेज है और दोनों अपनी वास्तविक पहचान बता कर शादी कर रहे है तो ये दोनों के लिए अच्छा है लेकिन अगर महीरा के साथ धोका और चीटिंग होती है तो उसके न्याय की लड़ाई कौन डड़ेगा एके वर्सेस एके के सीन पर एरफोस की आपती के बाद अनिल कपूर ने मांगी माफी अनिल कपूर ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें उन्हें अन्जाने में हुई वायू सेना की भावना को आहत करने के लिए माफी मांगते हुए देखा जा सकता है अनिल करने में अन्हें पर एके वस्ते हैं वाद इस के बदेखे? 10.elp , 11.चलेज़कर जारी के वही चर्चर में बटियां, वाही ही कूर झालने में अन्हें वीडियों के लिए तो अन्हें रॉपरी के वहीं वाहीं है on his quest to find his missing daughter. It was never my intent or the intent of the filmmakers to disrespect the Indian Air Force. I've always had the utmost respect and gratitude for the selfless service of all our defense personnel. And so, I truly apologize for unintentionally hurting anyone's sentiments.